हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम पढ़ते हैं एक टेलर का टेक्निक। टेलर ने क्या है, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट भी दिए हैं और टेक्निक्स दिए हैं दिए हैं। प्रिंसिपल्स तो इनके चार हैं, ठीक है। और टेक्निक्स में हम फंक्शनल फोरमैनशिप पहले पढ़ चुके हैं इससे पहले के लेक्चर में। और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे टेलर की technique standardisation and simplification of work. तो देखो यहाँ पे टेलर दो दो चीजों के बारे में बात करता है, एक तो Standardisation है और एक Simplification है। Standardisation का मतलब क्या होता है कि हर चीज का एक स्टैंडर्ड बना लो, ठीक है। यानी कि आप अगर जैसे ए, जो भी प्रोसेसेस हैं आपकी, जैसे आपने सामान खरीदा यहाँ पे नीचे, फिर उसको स्टोर्स में रखा, ठीक है, फिर एक बिजनेस एक फैक्ट्री से दूसरी फैक्ट्री में ट्रांसफर किया या स्टोर्स से फैक्ट्री में ट्रांसफर किया, फिर प्रोडक्शन किया, फिर क्वालिटी इंस्पेक्शन किया, फिर उसकी पैकेजिंग की, ठीक है, और फिर उसको डिलीवर कर दिया कस्टमर पे। तो यानी कि अगर आपकी ये इतनी सारी प्रोसेसेस हैं एक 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 बिजनेस के अंदर, पहली प्रोसेस होगी, फिर दूसरी होगी, फिर तीसरी होगी, फिर चौथी होगी, फिर पांचवी होगी, फिर छठी होगी, फिर सातवीं होगी। तो इतनी प्रोसेसेस आपके बिजनेस में होती हैं। तो इन सब प्रोसेस को करने का जो तरीका होता है, किसी भी काम को करने के कई सारे तरीके होते हैं, जो आपका बेस्ट मेथड होगा आप उसको चूज करो और उसको स्टैंडर्ड बना लो, ठीक है। तो यानी कि Standardisation का मतलब क्या है, आपकी जितनी भी प्रोसेसेस हैं, ठीक है, उनमें Standardisation करो। और प्रोडक्ट प्रोसेसेस को अगर आप स्टैंडर्डाइज करोगे तो प्रोडक्ट भी स्टैंडर्डाइज्ड होंगे, ठीक है। तो हम मार्केट से जो भी खरीदते हैं, देखो उनकी जो क्वालिटी होती है वो एक स्टैंडर्ड होती है, ठीक है। आप कोल्ड ड्रिंक खरीदोगे या फिर और कुछ पैकेज्ड फूड खरीदोगे तो उनकी क्वालिटी में क्या है, Standardisation है, ठीक है। अगर आप कोई चीज़ खुली खरीदते हो, समोसे खरीदते हो या फिर छोले भटूरे खरीदते हो, तो क्या होता है, हर बार अलग टेस्ट आता है, यानी कि Standardisation नहीं है, ठीक है। तो ऐसा क्या किया जाए, कुछ कॉफ़ी वगैरह होती है, हर बार पीते हो तो सेम टेस्ट आता है, तो यानी कि वो उसको बनाने के अंदर एक Standardisation फॉलो करते हैं, एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉलो करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए स्टैंडर्ड प्रोडक्ट बनता है। फिर Simplification का मतलब क्या है कि जो प्रोसेसेस हैं उनको आप स्टडी करो, ठीक है, और उनको कैसे और सिंप्लीफाई कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे बिजनेस में प्रोसेसेस को हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, अ, ये हम इसमें देखते हैं। और इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आप जो मोबाइल के चार्जर्स वगैरह, अ, पहले क्या आता था मोबाइल्स, अगर मोबाइल अलग अलग कंपनी के अलग अलग ब्रांड हैं एक ही कंपनी के, तो सबके डिफरेंट चार्जर्स होते थे, ठीक है, लेकिन अब अब क्या हो गया है, अब अब तो ये हो रहा है कि यूनिवर्सल चार्जर हो गया, यानी कि एक कंपनी का कोई मोबाइल है और कोई लैपटॉप भी है, सब में एक ही चार्जर यूज होगा। तो इसका मतलब क्या है कि आप अगर चार अलग अलग तरह के चार्जर बना रहे हो तो चार अलग अलग तरह की मशीनें चाहिए, चार अलग अलग तरीके से आपको वर्कर को ट्रेन करना है। ठीक है, और उनमें से अगर एक मॉडल नहीं भी बिका या दो मॉडल नहीं बिके तो उनके चार्जर वेस्ट हो जाएँगे। ठीक है, लेकिन अगर सबका सेम चार्जर होगा तो हर चार्जर को आप कहीं भी यूज कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या किया, प्रोसेस को सिंप्लीफाई कर दिया और कंपनी की कॉस्ट भी बची, और लोगों को अलग अलग तरीके के चार्जर बनाने की ट्रेनिंग देने से क्या अच्छा है, एक ही तरह का चार्जर बनाने की ट्रेनिंग करो तो आपकी ट्रेनिंग का टाइम भी बचेगा, ट्रेनिंग का कॉस्ट भी बचेगा। ठीक है, तो इस तर, इसको हम कह सकते हैं सिंप्लीफिकेशन। उसके बाद देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। तो scientific management always emphasizes on maintaining standardization. Standardization मैंने आपको बता ही दिया, Standardisation किसमें होता है, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। Standardisation को क्या बोलते हैं, आप क्वालिटी स्टैंडर्ड्स बनाओ related to every business activity and business operations. तो जो भी बिजनेस की एक्टिविटी है, जो भी बिजनेस का ऑपरेशन है, वो जितने भी तरीके से होते हैं वो सारे तरीके फॉलो करो और फिर देखो जो बेस्ट तरीका है उसको स्टैंडर्ड बना दो। ठीक है, और मैंने यहाँ नीचे आपको एग्जाम्पल दिया था। और standardization is maintained right from selection of tools and equipments and machine to maximize the output by keeping in mind the quality standards. तो इंपॉर्टेंट क्या है, आप जो मशीन खरीदते हो उसको खरीदते समय आपको बहुत ध्यान रखना है, ऐसी मशीन ही लेनी है जिससे कि एक स्टैंडर्डाइज अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट बनते हैं, और टूल्स एंड इक्विपमेंट्स भी ऐसे ही लेने हैं आपको। ठीक है, जिससे कि आपके जो प्रोडक्ट की क्वालिटी इंप्रूव हो। So it can be standardization of processes, process का Standardisation हो सकता है, मैंने आपको यहाँ बता दिया था। रॉ मटेरियल जब आप खरीदते हो तो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी का खरीदो, क्योंकि रॉ मटेरियल अगर अच्छी क्वालिटी का खरीदोगे तो आपका फिनिश गुड्स भी अच्छी क्वालिटी का होगा। ठीक है, और टाइम में एक Standardisation होना चाहिए, यानी कि जो भी प्रोसेसेस आप कर रहे हो उसका एक स्टैंडर्ड टाइम होना चाहिए। ठीक है, और जो प्रोडक्ट है उसमें Standardisation होना चाहिए, मशीनरी में Standardisation होना चाहिए, मेथड्स और वर्किंग कंडीशंस, वर्किंग कंडीशंस भी स्टैंडर्ड होनी चाहिए, और जो तरीके हैं मेथड्स एंड प्रोसीजर्स, ठीक है, ये भी एक स्टैंडर्डाइज होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर वर्कर अलग अलग तरीके से काम कर रहा है। ठीक है, तो अलग अलग तरीकों में जो बेस्ट तरीका होगा उसको आप ऑलरेडी डिसाइड कर लो और सबको बोलो कि आपको यही मेथड फॉलो करना है।
और क्या लिखा हुआ है इसमें, standardisation not only means quality standards in operations but also setting up standards for size, type, weight, measures and quality of the product. आप देखो कोई भी प्रोडक्ट आप मार्केट से खरीदते हो पैकेज्ड, उसकी साइज और उसका वेट वगैरह ये सब क्या होता है, फिक्स होता है। ठीक है, और उसकी क्वालिटी भी हर बार फिक्स होती है। आप अगर साबुन खरीदते हो या टूथपेस्ट खरीदते हो तो हर बार आपको कोई डिफरेंस लगता नहीं है कि पिछली बार जो टूथपेस्ट खरीदा था और इस बार टूथपेस्ट खरीदा है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। ठीक है, तो यानी कि जब Standardisation आप फॉलो करोगे तो आपके प्रोडक्ट भी स्टैंडर्डाइज्ड होंगे। So these standards are the benchmarks. तो बेंचमार्क एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपको ये पता होना चाहिए as a business studies students. Benchmark क्या होता है कि जो अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस है। ठीक है, मान लो आपके स्कूल में पिछले साल तक मैक्सिमम किसी स्टूडेंट ने 98% लाए थे, ठीक है, तो ये बेंचमार्क बन गया है। लेकिन अब आपके जो बैच में किसी के 99% आ गए, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये नया बेंचमार्क हो गया, पुराना बेंचमार्क टूट गया। ठीक है, तो बेंचमार्क क्या होता है कि अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स। तो हर हर प्रोसेस में आप या हर प्रोडक्ट में आप बेंचमार्क को सेट करो और उस बेंचमार्क को फॉलो करने की आप कोशिश करो। ठीक है, तो स्टैंडर्ड सेंटेंस, स्टैंडर्ड सेट करना और बेंचमार्क सेट करना ऑलमोस्ट एक ही चीज है। ठीक है, अगर किसी के पहले 98% आए तो ऑफ कोर्स अब, अब जो स्टूडेंट्स हैं वो बोलेंगे कि हमारा स्टैंडर्ड 98% है, अब हमें 98% लाने हैं या उससे ज्यादा लाने हैं। ठीक है, तो जो बेस्ट परफॉर्मेंस होता है अब तक का उसको बोला जाता है बेंचमार्क। तो जितनी भी प्रोसेसेस हैं बिजनेस के अंदर उनमें बेंचमार्किंग होनी चाहिए कि बेस्ट तरीका क्या है, बेस्ट स्टैंडर्ड क्या है। जैसे कि एक बेंचमार्क हो सकता है कि आपके क्या है 1000 जो आ, क्या बोलते हैं, 1000 गुड्स में 5 डिफेक्टिव निकलते हैं। ठीक है, तो आपका बेंचमार्क है ये 5 से ज्यादा डिफेक्टिव नहीं निकलने चाहिए। ठीक है, और अगर आपने अब क्या किया है, आपने सिर्फ 3 डिफेक्टेड निकाले 1000 में से, यानी कि 997 जो आइटम थे वो सही थे, 3 खराब थे। ठीक है, तो यानी कि आपने एक नया बेंचमार्क बना दिया। तो बेंचमार्क क्या है, एक तरीके से क्वालिटी के उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी रख सकते हो और मिस्टेक्स, कम से कम मिस्टेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी रख सकते हो। <clears throat> और Standardisation हम क्यों करते हैं, Standardisation का ऑब्जेक्टिव क्या है? To reduce a given line और product to a fix type, size and characteristics. तो देखो जो भी प्रोडक्ट होता है, मैंने बोला था कि उसका साइज फिक्स होता है, उसका वेट फिक्स होता है, ठीक है, उसके फीचर्स फिक्स होते हैं, ठीक है। तो यानी कि आप मिक्सचर इस तरीके से बना रहे हो, उस रॉ मटेरियल का मिक्सचर इस तरीके से बना रहे हो कि आपको जो फिनिश गुड्स है हर बार एग्जैक्टली सेम बन रहा है। And to establish interchangeability of manufactured part and products. तो यानी कि मैन्युफैक्चर्ड पार्ट्स और प्रोडक्ट्स होते हैं वो इंटरचेंजेबल होने चाहिए। जैसे कि मैंने आपको चार्जर का एग्जांपल दिया था, तो यूनिवर्सल चार्जर क्या है, इंटरचेंजेबल है। तो अगर किसी लैपटॉप के मैन्युफैक्चरिंग में चार्जर की कमी पड़ रही है तो आप दूसरे लैपटॉप का जो वेरिएंट है उसी कंपनी का, उसका चार्जर वहाँ पे यूज़ कर लो, ठीक है। लेकिन अगर सबके अलग अलग चार्जर होंगे तो क्या होगा, इंटरचेंजेबल नहीं होंगे। और आपके जो टूल्स एंड इक्विपमेंट्स है जैसे, ठीक है, छोटे छोटे टूल्स होते हैं जिससे वर्कर्स काम करते हैं, तो वो इस तरीके से होने चाहिए कि हर तरह के काम में वो यूज हो जाए, ठीक है। तो एक डिपार्टमेंट से अगर दूसरे डिपार्टमेंट में अगर टूल्स को ट्रांसफर करना पड़े तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई ये जो टूल है वो इसी डिपार्टमेंट में काम करता है, उस डिपार्टमेंट में काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो टूल्स भी आपके इंटरचेंजेबल होने चाहिए। To establish standards of excellence and quality of material, जो मटेरियल आप यूज करते हो रॉ मटेरियल, उसमें आपको एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना है, यानी कि अच्छी क्वालिटी का बाय करना है। To establish standards of performance of man and machinery, तो परफॉर्मेंस क्या हो गया, प्रोसेसेस, ठीक है। तो जो भी प्रोसेसेस हैं उनमें जो परफॉर्मेंस है आपके वर्कर्स का, ठीक है, या मशीन का, उसका एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना चाहिए, स्टैंडर्ड सेट करना चाहिए और उसको कंटिन्यूअसली मेंटेन करना चाहिए। और Standardisation कैसे होगा? Taylor emphasized that managers must use must make use of work study technique which includes time study, method study, motion study and fatigue study. ठीक है, ये आपकी ना वर्क स्टडी अगली टेक्निक है standardisation and simplification of work के बाद। तो वर्क स्टडी के चार कंपोनेंट होते हैं, time study, method study, motion study and fatigue study. तो इसमें हम ये देखते हैं टाइम स्टडी में क्या क्या एक प्रोडक्ट को बनाने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो पचास सौ बार हम ऑब्जर्व करते हैं एक नॉर्मल वर्कर को, और फिर उस पचास सौ बार जो टाइम लिया है उस टाइम का एवरेज बना लेते हैं और फिर स्टैंडर्ड सेट कर लेते हैं। ऐसे ही मेथड किस तरीके से काम किया जाता है, एक मेथड का हम Standardisation कर देते हैं। फिर मोशन की स्टडी का मतलब मूवमेंट जो हो रहा है वर्कर्स का, वर्कर यहाँ पे खड़ा है, वहाँ से टूल्स उसने खरीदे, वहाँ से मशीन पे ऑपरेट ऑपरेट करने गया, ठीक है, फिर वो बैठा, फिर खड़ा हुआ, इस तरीके से जो वर्कर्स के मूवमेंट होते हैं उनको स्टडी करते हैं। और फैटिग स्टडी क्या होता है, फैटिग स्टडी ये बताता है कि वर्कर कितनी देर में थक जाता है और कितनी देर में उसको एक ब्रेक देना है।
ठीक है। तो पहले क्या होता था कि आठ घंटे की नौ घंटे की शिफ्ट में एक बार ही ब्रेक मिलता था, लेकिन अब क्या है, एक एक बार लंच का ब्रेक मिलता है और दो बार टी ब्रेक्स मिलते हैं। तो अब ब्रेक्स का नंबर बढ़ गया है, जिससे कि वर्कर्स थोड़ा रिफ्रेश हो जाएँ ब्रेक के बाद और फिर उनकी क्वालिटी इंप्रूव हो जाए। तो even modern technique such as re engineering. Re engineering क्या होता है कि किसी काम को करने का एक प्रोसेस होता है और फिर उस प्रोसेस को चेंज करके देखो कि कैसे कैसे हो सकता है। ठीक है। तो पूरी प्रोसेस को चेंज करके देखोगे और हो सकता है कि आपको कोई बहुत अच्छा सजेशन मिल जाए या बहुत अच्छा आइडिया मिल जाए। ठीक है। काइजन क्या होता है? काइजन का मतलब होता है कि डेली इंप्रूवमेंट, डेली आपको एक अपनी एक मिस्टेक कम करनी है। ठीक है। बेंच मार्किंग मैंने आपको बता ही दिया, एक एक स्टैंडर्ड। और सिक्स सिग्मा क्या होता है? सिक्स सिग्मा एक सर्टिफिकेशन होता है, जैसे आईएसओ वगैरह के सर्टिफिकेशन मिलते हैं कंपनीज को, वैसे ही सिक्स सिग्मा के मिलते हैं। और सिक्स सिग्मा क्या होता है कि कितने कम डिफेक्ट्स आपकी कंपनी कर रही है। जैसे मैंने आपको बोला था कि हो सकता है कि आपकी कंपनी एक हज़ार यूनिट्स बना रही है और उस पर बीस डिफेक्टिव गुड्स बना रही है। ठीक है। लेकिन अगर आपको सिक्स सिग्मा का सर्टिफिकेशन चाहिए तो एक हज़ार पे एटलीस्ट मैक्सिमम दो या तीन डिफेक्टिव गुड्स होने चाहिए, यानी कि आपकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। ठीक है। तो जहाँ पे डिफेक्ट्स बहुत कम होते हैं वहाँ पे सिक्स सिग्मा सर्टिफिकेशन मिलता है। और सिक्स सिग्मा का मतलब यही है कि आपने अपनी जो डिफेक्टिव चीज़ों को कम कर लिया है। उसके बाद देखो हमने Standardisation पढ़ लिया, अब हम देखते हैं Simplification. Simplification मैंने आपको बताया था कि मोबाइल चार्जर होते हैं, चार चार अलग अलग मॉडल्स के अलग अलग चार्जर से अच्छा है कि एक एक चार्जर बना लो। ठीक है। तो एक तरीके से आपने चीज़ों को सिंप्लीफाई कर दिया। वर्कर्स को चार अलग अलग तरह के चार्जर बनाने के लिए ट्रेन नहीं करना पड़ेगा, उनको एक ही चार्जर बनाने के लिए ट्रेन करना पड़ेगा। ठीक है। और अगर चार चार तरह के मॉडल्स में से दो नहीं चल रहे बिल्कुल भी, तो वो मोबाइल तो बिक नहीं रहे हैं, चलो वो तो लॉस हो गया, लेकिन चार्जर तो आप कहीं दूसरी जगह यूज कर सकते हो, तो आपकी कॉस्ट भी थोड़ा कम हो जाएगी। ठीक है। तो Simplification का मतलब होता है eliminating superfluous active varieties, size and dimensions. यानी कि एक प्रोडक्ट है, उसके बहुत सारे वेरिएशन आपने निकाले हुए हैं। ठीक है। तो उन वेरिएशंस में से कुछ चल रहे हैं, कुछ नहीं चल रहे, तो जो नहीं चल रहे हैं उनको बंद करो। ठीक है। तो जरूरत से ज्यादा वेरिएशन नहीं होने चाहिए एक प्रोडक्ट के अंदर। और while standardization implies devising new varieties instead of the existing work. तो Simplification का मतलब क्या है कि फालतू एक्टिविटीज को कम करना, और Standardisation का मतलब क्या है कि जो पुराना मेथड है उससे एक ज्यादा बेटर जो तरीका है उसको आप फॉलो कर रहे हो।
तो simplification aims at eliminating unnecessary diversities of the product. It results in saving of cost, labor, machine and tools. ये मैंने आपको बताया था अभी, मोबाइल चार्जर का एग्जांपल दिया था मैंने आपको। So it implies reduced inventories. अब इन्वेंट्री कम रखनी पड़ेगी आपको, चार अलग अलग तरह के चार्जर रखने हैं तो हो सकता है कि सबकी एक एक लाख रुप-, एक एक लाख क्वांटिटी आपको चाहिए स्टोर के अंदर, ठीक है। लेकिन चार की जगह आपने एक ही चार्जर बनाना शुरू कर दिया जो यूनिवर्सल चार्जर है, तो हो सकता है कि उसकी चार लाख क्वांटिटी नहीं, उसकी, उसकी क्या है डेढ़ लाख या दो लाख क्वांटिटी में आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इन्वेंट्री भी कम हो जाएँगी Standardisation से, and fuller utilization of equipment and increasing turnover. तो फुलर यूटिलाइजेशन ऑफ इक्विपमेंट का मतलब क्या है, चार अलग अलग तरह के मोबाइल के चार्जर आप बनाते हो और दो बिक नहीं रहे तो उनको बनाने की जो मशीनें होती हैं वो तो यूज ही नहीं होंगी, ठीक है। लेकिन अगर सौ-, एक ही यूनिवर्सल चार्जर है और वो एक ही मशीन से बनता है तो ऑफकोर्स उस मशीन को तो आप, अ, हमेशा बिजी, बिजी रहेगी वो मशीन, उस, उसको आप हमेशा यूज कर पाओगे, ठीक है। तो most large companies like Nokia, Toyota and Microsoft etcetera have successfully implemented standardization and simplification. This is evident from their large share in their respective markets. तो देखो ये था हमारा, अ, अ, एफ डब्ल्यू टेलर की एक टेक्निक ऑफ Scientific Management थी, Standardisation and Simplification of Work. तो इसमें आपको क्या है, जब भी क्वेश्चन आएगा आपको दो चीज एक्सप्लेन करनी है, Standardisation क्या होता है और दूसरी चीज Simplification क्या होता है। Standardisation का मतलब क्या है, एक तरीके से बेंचमार्क बनाना प्रोसेसेस का, प्रोडक्ट्स का, ठीक है। और Simplification क्या होता है, अननेसेसरी एक्टिविटीज को या फिर अननेसेसरी जो मॉडल्स वगैरह आप बना रहे हो एक्स्ट्रा, उनको कम करना, ठीक है। तो ये था आपका Standardisation and Simplification of Work. So that is it for this lecture. Thank you.